जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 मई और 10 मई 2021 के कुंभ राशिफल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए इन दो दिनों में किस तरह के परिवर्तन अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, क्या योग बनेंगे, क्या तिथि होगी, क्या नक्षत्र होगा और उसका प्रभाव आपके ऊपर कैसा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 9 मई का जो दिन है ये रविवार का दिन है और कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि है। इस दिन रेवती नक्षत्र रहेगा। चंद्रमा की स्थिति मीन राशि में है, जो शाम तक पाँच शाम पाँच बजकर उनतीस मिनट तक, उसके बाद मेष राशि में चंद्रमा आ जाएंगे जहाँ सूर्य बैठे हुए हैं। तो चंद्र और सूर्य की युति होगी, प्रीति नाम का योग बनेगा। इसके अलावा सर्वार्थ सिद्धि योग भी बनेगा इस दिन। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। 10 मई का दिन ये सोमवार का दिन है, कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि है और अश्विनी नक्षत्र रहेगा। आयुष्मान नाम का योग बनेगा रात्रि तक। चंद्रमा मेष राशि में आ चुके हैं, सूर्य के साथ युति कर रहे हैं और इस दिन का अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति और ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा की स्थिति एक दिन मेष राशि में है 9 मई को मीन राशि में और 10 मई को मेष राशि में। चंद्रमा दो भावों में रहेंगे, आपके द्वितीय और तृतीय भाव में, और इसी के अनुसार आपकी दिनचर्या में परिवर्तन देखने को मिलेंगे। तो एक तो 9 मई का जो दिन है ये आपके जीवन में कोई खुशखबरी लेकर आएगा। ये खुशखबरी कोई परिवार से जुड़ी भी हो सकती है या कामकाज से जुड़ी, लेकिन ऐसी कोई खुशखबरी आपको ज़रूर मिलेगी। अपने घर परिवार के कुछ अधूरे कार्य या रुके हुए काम निपटाने के लिए बहुत अच्छा दिन है। रोज़मर्रा के जो कामकाज हैं उनमें आपको फ़ायदे का योग है। सामाजिक कामों में आपको सफलता मिलेगी, सामाजिक कामों का आप हिस्सा बनेंगे, कुछ लोगों से अच्छे संबंध भी बनेंगे। आप अपने किसी सहकर्मी के साथ मिलकर जो आप किसी योजना पर काम कर रहे थे उसमें सफलता आपको प्राप्त होगी। दोस्तों के साथ मिलने का योग है, दोस्तों के साथ आप किसी कामकाज का हिस्सा बन सकते हैं और पारिवारिक स्थिति भी इस दिन अच्छी रहेगी। इस दिन योग बहुत अच्छा बना है, सर्वार्थ सिद्धि योग बना हुआ है और प्रीति योग बना हुआ है। तो इसका पारिवारिक जीवन पर आपके बहुत प्रभाव होगा। आपके परिवार के किसी सदस्य की तरफ से आपको कोई सरप्राइज़ मिल सकता है जिसे पाकर आप काफ़ी खुश होंगे, आपको अच्छा लगेगा। और देखिए, जब ऐसी लॉकडाउन है या ऐसी कुछ महामारी की स्थिति है, ऐसे में कुछ ऐसी बात हुई है जिसे सुनकर दिल को चैन मिलेगा, तो काफ़ी राहत भरा ये दिन रहने वाला है। अपने घर वालों के साथ आप, घर परिवार के साथ आप अच्छा समय व्यतीत करेंगे। इसके अलावा कुछ अगर किसी व्यक्ति के साथ आपका झगड़ा चल रहा था तो उस झगड़े को ख़त्म कर पाएंगे, क्योंकि वो आपके लिए अशांति का कारण बना हुआ था। अब इस तरह की जो परेशानियां हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। आप सबके हित को ध्यान में रखते हुए इस तरह के झगड़ों को समाप्त करना ही काफ़ी अच्छा होगा। जो 10 मई का दिन है ये आपके कार्यालय के लिए बहुत अच्छा है। आप लोगों से बातचीत करते समय उनकी बातों को भी ध्यान से सुनेंगे और अपनी बातों को भी आप उनके सामने रख पाएंगे। इससे आपको काफ़ी फ़ायदा भी होगा। कामकाज में आपका मन लगेगा। आप अपने कामकाज को बढ़ाने के बारे में सोचेंगे। आपके जो सीनियर्स हैं वो आपके काम की तारीफ़ कर सकते हैं, जिससे आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन काफ़ी फेवरेबल रहने वाला है। आपको अगर कोई मदद चाहिए थी तो वो मदद आपको मिल सकती है, चाहे वो शिक्षक की मदद हो या आपके पेरेंट्स की मदद हो, लेकिन वो मदद आज आपको मिल पाएगी। करियर से संबंधित नए अवसर आपको प्राप्त होंगे। कारोबारियों के लिए भी ये दिन काफ़ी अच्छा है। कारोबारी इस दौरान अपने आप को संतुष्ट पाएंगे अपने कामकाज से। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आप का जो आप जो व्यापार करते हैं, अगर वहाँ कुछ परेशानी थी तो वहाँ आपको शांति से काम लेना है। अपने जो आपके कारीगर हैं, जो आपके काम करने वाले जो आपके व्यक्ति हैं, उनके साथ आपको कुछ शांति से काम लेना होगा। किसी भी तरह की विवादित स्थिति को होने से रोकना होगा। और देखिए, जो छोटी छोटी बातें हैं उन पर ध्यान ना दें, उन पर ध्यान देंगे तो काफ़ी परेशानी भी हो सकती है। जीवन में कुछ भौतिक चीज़ें आने से ज़िंदगी का आनंद उठाएंगे। सुख सुविधा की कोई कमी नहीं होगी। आपके परिवार का साथ होगा, आपके मित्रों का साथ होगा, आपकी सेहत भी अच्छी होगी और वित्तीय स्थिति भी इस दिन ठीक ठीक रहने वाली है। आपका स्वभाव काफ़ी विनम्र रहेगा। द्वितीय भाव के चंद्रमा और तृतीय भाव के चंद्रमा, तृतीय भाव चंद्रमा के साथ तो सूर्य भी मौजूद हैं और ये मेष राशि में है जो कि मंगल राशि है, मंगल की राशि है। तो आपके काम में स्फूर्ति देखी जा सकती है, जिससे लोग आपकी अच्छी खासी तारीफ करेंगे। जो काम अटक गए थे वो काम बन जाएंगे। जो शादी के लायक युवा हैं इस राशि के, उनके रिश्ते की बातें चलेंगी या रिश्ता तय भी हो सकता है। और यदि वैवाहिक जीवन की बात की जाए तो वैवाहिक जीवन के लिए ये वक्त सबसे अच्छे दिनों में से वक्त हो सकता है। ये दो दिन बहुत अच्छे रहेंगे आपके लिए। आप वो समय जी पाएंगे जो आपको बहुत पसंद हो। जो आपके अंदर खींच थी वो मिट जाएगी और घर परिवार से जुड़ा कोई फैसला लेंगे जो कि सोच समझ कर लिया गया फैसला काफ़ी हितकर भी साबित होगा।
इस दौरान आप अगर किसी व्यक्ति से मिलना चाह रहे थे काफ़ी दिनों से तो उसमें भी सफलता पाएंगे। आप उस व्यक्ति से मिल पाएंगे जिससे मिलने की आपको चाह थी। प्रेम संबंध अच्छा रहेगा, रिश्ता काफ़ी मधुर रहेगा और आगे चलकर आप इस रिश्ते को अपना एक नाम भी दे सकते हैं, तो उसके लिए भी ये समय काफ़ी अच्छा है। अब अगर स्वास्थ्य देखा जाए इन दो दिनों में तो काफ़ी व्यस्तता भरा दिन रहेगा जो 10 मई का दिन है, तो थोड़ी थकान ज़रूर हो सकती है। बाकी स्वास्थ्य की दृष्टि से ये दोनों ही दिन अच्छे रहने वाले हैं, लेकिन उसके बावजूद आपको सतर्कता बरतनी है, सावधानी रखनी है, लापरवाही बिल्कुल नहीं बरतनी है, क्योंकि लापरवाही बीमारी को न्योता दे सकती है। तो संतुलित संतुलित भोजन करें, घर में रहें और अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें, पौष्टिक आहार लेते रहें ताकि आपकी इम्यूनिटी मजबूत हो सके। इस दौरान जो जातक सोशल मीडिया से जुड़े हैं, कंप्यूटर, मोबाइल आदि से जुड़े हैं या सॉफ्टवेयर के किसी काम से जुड़े हुए हैं, तो उनके लिए सबसे अच्छे दिन ये साबित होने वाले हैं। आपको कई मौके मिलेंगे धन लाभ के, अपने काम को दिखाने के, तो ये दिन इन लोगों के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। अपने घर परिवार की सभी जिम्मेदारियों को आप बखूबी निभाएंगे। कुछ लाभप्रद सौदे भी आपके हाथ लगेंगे और उसमें आपके परिवार का साथ भी होगा। जीवन साथी की मदद से किसी ऐसे कार्यों को आप पूरा कर पाएंगे जो काफ़ी दिनों से पेंडिंग पड़ा हुआ था। तो इन दो दिनों को अच्छे से एंजॉय करें, अच्छे से बिताएं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।